Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech YouTube channel. Myself Umar Tazkeer and guys इस YouTube की सीरीज में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ अबाउट Community Tab. ये गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। YouTube के ऑप्टिमाइजेशन की बात करें या video marketing की बात करें या YouTube प्लेटफॉर्म को यूज़ करने की बात करें from creators point of view, from individuals point of view, from company point of view, वो सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि हमें वीडियोस किस तरीके से पोस्ट करने हैं, उनका टाइटल कैसा होना चाहिए, उनका डिस्क्रिप्शन कैसा होना चाहिए, टैग्स कैसे यूज़ करने, कीवर्ड्स कैसे यूज़ करने, इनकी ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, बड़ी बड़ी टीम्स बिठा देते हैं, वो सारी चीज़ें ऑप्टिमाइज होती है, वीडियो की क्वालिटी, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, राइट। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन और भी ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। उनमें से एक चीज़ है Community Tab, जिसको बहुत से लोग इग्नोर कर देते हैं और इस Community Tab को आपको शुरुआत से ही पकड़ के रखना है। यानी शुरुआत से ही आपको स्ट्रेटजी बना के रखनी है कि आपको Community Tab को किस तरीके से यूज करना है, बिकॉज दिस इज समथिंग जिससे आप अपने ऑडियंस से डायरेक्टली कनेक्ट होते हो off the camera, right. Off the camera का मतलब ये है कि वीडियोस के अलावा जब कभी भी आप अपनी ऑडियंस से कनेक्ट होते हो, that is from this community tab, right. और it actually this, this page और this section actually acts as a family, ठीक है। तो आपको इसको प्रॉपरली अच्छी तरीके से यूटिलाइज करना है। कुछ गलतियां भी होती हैं Community Tab को यूज करने में, किस तरीके वहां पर कंटेंट डालना चाहिए, किस चीज को यूज करना चाहिए, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए, कैसे हमको वहां पर पोस्ट करना है, कितना कंटेंट पोस्ट करना है, इसको लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो इन्हीं को लेकर आज कुछ जनरल वे में कुछ, जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। तो पहली बात तो ये कि Community Tab ये एक्चुअली आपके कम्युनिटी के लिए, आपके फॉलोअर्स के लिए है, उनको आप कुछ नॉलेज देना चाहते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, कोई नोटिफिकेशन देना चाहते हैं, तो उसके लिए है। तो अब यहाँ पर आपको तीन चीज़ें एक्चुअली मिलती हैं। पहली बात तो यहाँ पर आप टाइप करके कंटेंट लिख सकते हो, दैट्स इट, ठीक है, पहली बात ये। दूसरा, यहाँ पर आप वीडियो अपलोड कर सकते हो। तीसरा, यहाँ पर आप पोल ऐड कर सकते हो, पोल, राइट। और चौथा जो यहाँ पर आप देख रहे हो, आप यहाँ पर इमेज अपलोड कर सकते हो। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो रेगुलरली टू डेज अगो यहाँ पर एक क्विजिटल मेनिया टाइप का हमारा एक छोटा सा आ, जो है प्रोग्राम टाइप का, you can say program type का, जहाँ पर हम Digital Marketing से रिलेटेड क्विजेज जो है अपलोड करते रहते हैं, क्विज पूछते रहते हैं, क्वेश्चन पूछते रहते हैं। उससे जो है कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हमारे फॉलोअर्स हैं उनके बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो क्लियर होते रहते हैं। तो अगर आप देखोगे तो ये रेगुलर जाता है, राइट। उसके बाद कुछ जो यहाँ पर हमारे मेंबर्स एरिया के लिए जो स्पेशल इंस्टाग्राम के वीडियोस हैं वो जा रहे हैं, तो उसको केवल आप देखोगे यहाँ पर मेंबर्स ओनली लिखा हुआ है, तो वो मेंबर्स ओनली सेक्शन के लिए। तो ये सारी चीज़ें हम रेगुलर यहाँ पर वापस क्विजिटल मेनिया या कुछ भी जो हमें इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है वो सारे हम जो है यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, यहाँ पर हम उसके थ्रू बता सकते हैं। तो कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं अच्छे तरीके से, तो यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं। हो सकता है कुछ पॉइंट्स को आप फॉलो करते हो, या अगर आप अपना YouTube बनाने जा रहे हैं, YouTube चैनल बनाने जा रहे हैं, तो ये पॉइंट्स आपको हेल्प करेंगे। आप चाहें तो कहीं नोट कर लें, आप चाहें तो इस चीज़ का स्क्रीनशॉट भी ले लें जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है और उसको आप यूज़ कर सकते हैं। पहली बात, use post to get maximum engagement. अगर आपको लगता है कि आपको कहीं से इंगेजमेंट कम मिल रहा है और आप चाहते हो कि एक बार आपके साथ कनेक्ट हो ऑडियंस, ठीक है, एक बार आपके साथ ऑडियंस कनेक्ट हो, इंगेजमेंट आए, देन Let me tell you, जो सबसे अच्छा ऑप्शन है वो है पोल, राइट। पोल, पोल के लिए आपको स्पेसिफिकली सोचना है कि किस तरीके से हम क्वेश्चंस यहाँ पोल में पूछ सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप पोल के ऊपर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखो आस्क your community का ऑप्शन आ रहा है, एनीथिंग व्हाटएवर you want आप उसके बारे में पूछ सकते हो। बहुत कुछ हो सकता है, जैसे कि आप जो आपके अपकमिंग वीडियोस हैं उनके बारे में पूछ सकते हो कि आप किस टॉपिक के ऊपर चाहते हो कि मैं वीडियोस बनाऊं। फॉर एग्जांपल मेरा एग्जांपल ले लें आप, या डब्ल्यू स्क्रिप्ट का एग्जांपल ले लें, तो इन that case हम ये पूछ सकते हैं कि भाई आप किस टॉपिक के ऊपर जो है वो वीडियोज़, नेक्स्ट वीडियोज़ आप किस टॉपिक के ऊपर लेना चाह रहे हैं, राइट। या जो हमारे पूरी पुरानी प्लेलिस्ट है उसमें आपका जो एक्सपीरियंस है वीडियोस को लेकर वो कैसा है, तो उससे रिलेटेड बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जहां पर हम इंटरैक्शन कर सकते हैं। तो polls are actually a very great way to interact to your community, right. जो Community आप देख रहे हैं it is actually community, it's not only a word और टर्म और tab, it is actually your community. तो you have to pay some special attention to this community section and community tab. Provide information, this is something very basic, right. Basic इसलिए क्योंकि कई बार ऐसा होता है जैसे फॉर एग्जांपल कि हमारा जो डेली वीडियो अपलोड करने का टाइम है सेवन थर्टी पी एम है, इन केस अगर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई, कुछ अपलोड नहीं आया, तो we can provide them information. या जब भी हम कुछ नेक्स्ट नया करने वाले हैं या कुछ नई चीज़ें ऐड करने वाले हैं, इन that case हम उसकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं Community Tab में। जैसे कल कोई मेरा अगर लाइव वीडियो आने वाला है तो उसकी इन्फॉर्मेशन मैं पहले से ही जो है Community Tab में प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये जो हमारा सेकंड पॉइंट यहाँ पर प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन, इसको जस्टिफाई करती है। Then third thing is promoting and reminding about older videos playlist. ये बहुत अच्छा तरीका है। ये देखो क्या होता है, कई बार अगर आपको लगता है कि आपका वीडियो कोई बहुत अच्छा है और उसको जो नए फॉलोअर्स हैं उन्होंने मिस कर दिया, ठीक है, या उसको देख नहीं पाए या लोगों को रिमाइंड कराने की ज़रूरत है, इन that case आप उसके बारे में Community में लिख सकते हैं, राइट। और साथ ही साथ आप उस वीडियो को वहां पर शो कर सकते हैं। तो अगर आप उस वीडियो को वापस शो करेंगे, उस प्लेलिस्ट को वापस शो करेंगे, प्लेलिस्ट इन द सेंस अगर सीरीज ऑफ वीडियोस हैं, सीरीज ऑफ वीडियोस को वापस आप शो करेंगे, देन इन दैट केस आपको वापस जो है आपके जो वीडियोस हैं उनके ऊपर एंगेजमेंट आने लगेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, शुरुआत में जैसे आपके दस हज़ार फॉलोअर्स थे तो उन वीडियोस को उन दस हज़ार फॉलोअर्स ने देखा, उसके बाद अगर वो ऑर्गेनिकली रीच नहीं करा, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कीवर्ड्स अगर कोई डालता है और आपका जो वीडियो है वो रैंक नहीं कर रहा है YouTube में, इन that case, और इस दौरान अगर आपने दस हज़ार से बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए, तो जो बाकी के दस हज़ार हैं अगर उन्होंने उस वीडियो को नहीं देखा है जो अच्छा वीडियो था, नॉलेजेबल था, उनके लिए बेनिफिट कर सकता है, और वो Community पे थोड़ा बहुत एक्टिव है, उनको पता है कि आपकी Community है और वहां पर जो है आप रेगुलर कुछ ना कुछ अपलोड करते हो, इन that case उस वीडियो के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन वहां Community Tab के अंदर डाल सकते हो, तो वो जो नए आपके दस हज़ार फॉलोअर्स हैं वो भी उस वीडियो को देख सकते हो, उससे इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो इट्स अ ग्रेट वे कि जो आपके पुराने वीडियोस हैं या जो पुरानी सीरीज ऑफ वीडियोस हैं, पुरानी प्लेलिस्ट है, उनको आप प्रमोट कर सकते हो। प्री प्रमोशन का मतलब ये हुआ कि कुछ आप नया इंट्रोड्यूस करने वाले, कुछ नए वीडियोस लाने वाले हो, या कोई आपका कोर्स आने वाला, anything, right, it's kind of a pre promotion, वो आप यहाँ से कर सकते हो। बिहाइंड द सीन सरप्राइजेस, ये सारी चीज़ें, ये सारी फोटोज, ये सारी वीडियोज आप वहाँ पर अपलोड कर सकते हो। It will definitely give you a very good connect with your audience, ठीक है। तो ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्टेड रहें, ये चीज़ आपको ऐसे मिलती है। Anything that comes into community tab only only for community, this again a very important thing. आपको इस बात का ध्यान रखना है कि whatever you are posting in community that is only for the community, right? That is only for the community. उनको you have, you actually have to make them feel special, right? You have to uh, show them that you actually care about them and you have to care about them, ठीक है? बिकॉज जब कोई Community में आपके साथ इंटरेक्ट करता है, they are the part of your community, right? So कुछ कंटेंट आपका ऐसा होना चाहिए that is only for the community, right? So that is kind of a exclusive content. आप इसको इस तरह से समझ सकते हो, एक exclusive content that will be only reserve for the community, will never be uh, delivered to someone outside the community, right? Remain active, consistent. This is again a very important thing. Uh, active आपको रहना, active in the sense you have to reply, uh, you have to uh, cater those emotions which you are getting from your community, and this is a this is a very great part, right? ये आपको करना है, be consistent. अगर आप uh, जो है अल्टरनेट डेज पे कुछ पोस्ट कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर कुछ लिटिल मेनिया आप देख रहे हो चल रही है, तो वो फिर रेगुलर uh, कंसिस्टेंट होनी चाहिए। Reply to community member, that is the sole purpose of the community tab, यानी कि आपको कंसिस्टेंट रहना है, अपनी Community के साथ रिलेशन बना के रखना है। It is the only and basic purpose of the community tab. तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि अगर आप पोल्स के लिए कोई स्ट्रेटजी बना सके then that is great for you. आपको देखना है कि कैसे Community Tab के थ्रू आप इंगेजमेंट ला सकते हैं, that engagement will be beneficial for your YouTube channel. So guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye.